Dear student, I welcome you again in this Sachchidanand learning channel. It is the English class 10th. इस वीडियो में हम लोग supplementary class 10 के जो पहला चैप्टर है A Triumph of Surgery, इसके Long Questions को चेक करेंगे। पिछले वीडियो में इसके 60 क्वेश्चन को हमने अपलोड किया है, यदि नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक पड़ा हुआ है, जाकर के चेक करें। साथ ही साथ वहां पर English Class 10 का एक प्लेलिस्ट, NCERT based playlist है, उस पर क्लिक करके आप सारे वीडियो हर चैप्टरों के आप देख सकते हैं। तो आइए इसके Long Questions को चेक करें। स्टूडेंट यदि पहली बार चैनल पर हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आने वाला हर एक वीडियो आप तक इजीली पहुंच पाए। देखिए first question is given here, write a character sketch of Mrs Pumphrey. तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पम्फ्रे का चरित्र चित्रण करना है इस चैप्टर में, A Triumph of Surgery में, जिनके इर्द गिर्द ये चैप्टर घूमता है, उनका जो डॉग ट्रिकी है उसकी वो मालकिन है। आइए चेक करते हैं उनके बारे में मिसेस पम्फ्रे के चरित्र चित्रण। तो देखिए Mrs Pumphrey was a rich mistress, एक धनी मालकिन है जो मिसेस पम्फ्रे हैं। She has a great attachment with her dog, उनका एक कुत्ता होता है, अपने उस कुत्ते से बहुत बड़ा उनका अटैचमेंट है, लगाव है। And which name was Tricky, और उनके कुत्ते का क्या नाम था, ट्रिकी था। She loves her dog very much, अपने उस ट्रिकी कुत्ते को बहुत ज़्यादा प्यार करती हैं। She loves Tricky so much that she always overfed him, माने इतना ज़्यादा अपने कुत्ते को प्यार करती हैं कि उसको सदा बहुत ज़्यादा खिला पिला देती हैं, ओवर फेड कर देती हैं। ओवर फेड माने एक्स्ट्रा भोजन खिला देती हैं। The result was that Tricky had become very fat and lazy. तो परिणाम क्या हुआ, बहुत ज़्यादा यदि खिला देती हैं भोजन, उस कुत्ते को खाना दे देती हैं फैटी भोजन, तो परिणाम स्वरूप ये हुआ कि उनका कुत्ता बहुत मोटा हो गया और बहुत आलसी हो गया, लेजी हो गया। The dog had become ill, और इसी के साथ जो कुत्ता था वो बीमार हो गया। The doctor advised Mrs Pumphrey, the doctor advised Mrs Pumphrey to cut down food for Tricky. तो डॉक्टर जो थे उन्होंने पम्फ्रे को सलाह दिया कि ऐसा करो कि उसको बहुत ज़्यादा भोजन मत दो, दी जाने वाली भोजन में तुम कटौती कर दो, cut down food for Tricky. But she was unable Mrs Pumphrey, लेकिन वह तो मिसेस पम्फ्रे जो थी बहुत ही अयोग्य थी, चूँकि बहुत ज़्यादा प्रेम करती थी। उनका ये होता था कि कुत्ता बीमार न हो, बहुत खिलाओ पिलाओ, ध्यान नहीं दी। Mrs Pumphrey was impractical lady, बहुत ही अव्यवहारिक इम्प्रैक्टिकल लेडी थी, बट वेरी केयरिंग लेडी, लेकिन बहुत ख्याल करने वाली लेडी थी, उस कुत्ते का देखभाल करने वाली थी। She had all arranged for Tricky, और ट्रिकी के लिए बहुत कुछ सभी सुविधा वो दे रखी थी उस कुत्ते के लिए।
She was worried when Tricki was ill, और जब बीमार पड़ गया कुत्ता तो उस वक्त चिंतित भी थी, वरीड थी। She thanked the doctor Herriot for transform a fat and lazy dog into active and strong dog. तो जब कुत्ता उनका एनिमल हॉस्पिटल ले जाया गया हरियट के द्वारा, हरियट ने उसे ठीक किया तो उन्होंने धन्यवाद बोला ठीक करने के लिए, क्योंकि जो डॉक्टर थे उन्होंने उस मोटे कुत्ते को जो आलसी था उसको एक एक्टिव माने सक्रिय और मजबूत कुत्ते, कुत्ते में चेंज कर दिया आफ्टर प्रैक्टिस। तो इट इज फर्स्ट क्वेश्चन को नोट कर लेंगे। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन चेक करते हैं। क्वेश्चन नंबर टू है describe the whole treatment of Tricki in detail. तो जो ट्रिकी कुत्ता था उसको जो उपचार किया गया, कौन कौन सा कैसा उपचार किया गया उसकी माने पूरी ट्रीटमेंट को ही हमें समझाना है। देखिए second question, Tricki was pet animal of Mrs Pumphrey. तो ट्रिकी पालतू जानवर था, ठीक। Mrs Pumphrey loves very much, Mrs Pumphrey उसकी मालकिन थी, उस कुत्ते को बहुत ज़्यादा प्यार करती थी। मच हर डॉग ट्रिकी, जिसका नाम ट्रिकी था। Tricki is overfed, overfed by his mistress. तो ट्रिकी की जो मालकिन थी उन पंप मिसेस पंफरी, उनके द्वारा बहुत ज़्यादा खिला पिला दिया जाता था कुत्ते को। So Tricki had become ill. तो परिणाम ये निकला कि ट्रिकी बीमार पड़ गया। He requested food, he refused food. जब बीमार पड़ गया तो कुत्ता खाना बंद कर दिया, इनका इन, इनकार करने लगा, उसको खाना दिया जाता नहीं खाना खाता। Tricki was bouts of vomiting, और उल्टी का दौरा हो गया शुरू, उल्टियाँ करने लगा। So so Mrs Pumphrey was worried. तो मिसेस पंफरी बहुत चिंतित हो गई। She was consulted by the doctor Herriot. Doctor Herriot जो थे आ, उन्होंने उनको राय दिया मिसेस पंफरी को कि ऐसा करो कि तुम भोजन कम दो उस कुत्ते को। But she was unable to cut the food for Tricki. लेकिन ट्रिकी पर ध्यान नहीं दी वह, वह लगातार उसको भोजन देती रही जो मिसेस पंफरी थी। नतीजा यही था कि वो बीमार पड़ गया। Mrs Mister Herriot took Tricki to animal hospital for the treatment. जब बीमार हो गया तो जो हरियट थे, डॉक्टर थे, वह कुत्ते को अस्पताल ले गए जहां जानवरों का अस्पताल था, इलाज कराने के लिए, ट्रीटमेंट कराने के लिए। First two days Tricki was not given food. तो हरियट के द्वारा दो दिनों तक ट्रिकी को कुछ भी खाना नहीं दिया गया। बट प्लेंटी ऑफ वाटर, लेकिन बहुत ज़्यादा पानी पिलाया जा रहा था वहाँ पर हरियट के द्वारा।
The third day Tricki was recovering, और तीसरा दिन जो जब हुआ तो ट्रिकी सही हो रहा था। He heard the bark of other dogs, तो अन्य कुत्तों की आवाज़ों को तीसरे दिन वह सुनता है। Then Tricki also started barking slowly, तो धीरे धीरे वह भी भौंकना शुरू कर दिया, बार्किंग करना। He started jump and play, अब वो क्या करता है, उछलता, कूदता, खेलता। दस ट्रिकी वाज राइट, इस प्रकार से ठीक हो गया Tricki. Without any surgery and medicine, बगैर किसी दवा के और बिना शल्य चिकित्सा के ही वह सही हो गया। तो क्वेश्चन नंबर सेकंड है, इसको नोट कर लेंगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन चेक करेंगे, क्वेश्चन नंबर थ्री। देखिए, Mrs Pumphrey was responsible for Tricki's poor condition, describe it in detail. तो जो ट्रिकी था बीमार हो गया और उसका जिम्मेदार सिर्फ और सिर्फ मिसेस पम्फ्री थी। उनके बारे में बताना है किस प्रकार से कुत्ते को वह बीमार कर देती हैं। देखिए, Mrs Pumphrey was mistress of Tricki, Tricki की मालकिन थी, मिस्ट्रेस थी। And she loves Tricki very much, Tricki को बहुत ज़्यादा प्रेम करती हैं। शी ऑलवेज ओवर फेड हिम, और बहुत ज़्यादा उसे खिला पिला देती हैं। Thus Tricki had become ill, इस प्रकार से ट्रिकी बीमार पड़ जाता है। यही रीजन है। His condition was very poor, उसकी जो कंडीशन थी, दशा थी, बहुत दयनीय थी। Tricki was very greedy for food, हमेशा लालच करता था जो उस ट्रिकी था, हमेशा भोजन के लिए लालची था। Mrs Pumphrey gave him fatty diet, और जो श्रीमती पम-, पम्फ्री थी उसको हमेशा, अ, वसायुक्त चर्बीले खाना देती थी, भोजन देती थी। द डॉक्टर हरियट, मिसेस जो डॉक्टर हरियट थे, advised her to cut the food for the dog. Dog के लिए जो डॉक्टर थे उन्होंने बोला कि ऐसा करो कि भोजन में कुछ कम कर दो, उस कुत्ते को देना कटौती करो। But she did not care, लेकिन ध्यान नहीं दी। Thus the result was that Tricki started vomiting, परिणाम ये था कि बीमार पड़ गया और उल्टियाँ शुरू कर दिया, वोमिटिंग शुरू कर दिया जो कुत्ता था। Tricki was sent to animal hospital, अब जानवरों के अस्पताल भेजा गया उस ट्रिकी को फॉर द ट्रीटमेंट, उपचार के लिए। Tricki had become recover by the efforts of Mrs Mister Herriot. जब हरियट उसके डॉक्टर थे, दो दिन के बाद तीसरे दिन धीरे धीरे उपचार शुरू किया और तीसरे दिन सही होने लगा उनके प्रयास से। Thus we can tell that Mrs Pumphrey was responsible for Tricki's poor condition. इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि ट्रिकी के इस दयनीय दशा को लाने का सिर्फ और सिर्फ रिस्पॉन्सिबल उत्तरदायित्व, अ, मिसेस पम्फ्रे को था, जो कि वह कुत्ते को बहुत ज़्यादा चर्बीला खाना दे देती थी, ओवर भर पेट से भी ऊपर, इसलिए वो कुत्ता बीमार पड़ गया विदाउट एक्सरसाइज। नेक्स्ट क्वेश्चन, इस चैप्टर के सभी क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। UP board में निश्चित तौर पर कोई ना कोई क्वेश्चन टच होगा। लॉन्ग क्वेश्चन फोर नंबर का आता है। आपके क्वेश्चन नंबर फोर देखें, describe the most important character of this chapter Tricki in detail. तो ट्रिकी के बारे में, उसके बारे में लिखना है, उसका चरित्र चित्रण बताना है, ट्रिकी कैसा था। तो देखिए Tricki was a pet animal, पालतू जानवर तो था। Mrs Pumphrey was his mistress, Pumphrey उसकी मालकिन थी। मिसेस पम्फ्री ओवरफेड हिम, बहुत ज़्यादा खिला पिला देती थी। लगभग सभी क्वेश्चन एक जैसे मिलते जुलते हैं इस चैप्टर के, तो काफ़ी इजीली होंगे। Tricki was a very greedy dog, बहुत ही लालची कुत्ता था। He ate very fatty food, बहुत ही चर्बीला खाना खाता था। Tricki had become a victim of overdose, बहुत ज़्यादा खाने पीने का वो शिकार, विक्टिम हो गया था, शिकार बन गया था ओवरडोज के चलते, ठीक, बीमार हो गया। He was ill, बीमार पड़ गया। Mrs Herriot, Mister Herriot advised Mrs Pumphrey to control food for Tricki. तो डॉक्टर जो हरियट थे उन्होंने कहा मिसेस पम्फ्री को कोई कंट्रोल करो अपने उस कुत्ते को, बहुत ज़्यादा देना खाना देना। बट शी इग्नोर्ड, लेकिन ध्यान नहीं दी जो उसकी मालकिन थी। Now Tricki was vomiting, उल्टियाँ शुरू कर दिया, उल्टी करने लगा। Miss Mister Herriot took him animal hospital, तो एनिमल हॉस्पिटल ले जाना पड़ा हरियट के द्वारा फॉर द ट्रीटमेंट, उपचार के लिए। First two days Tricki was not given food, पहले दो दिन तक कोई खाना नहीं दिया गया except plenty of water. Plenty माने बहुत ज़्यादा, वाटर माने पानी ही पानी दिया गया उसको बगैर भोजन के। The third day Tricki was right, और तीसरे दिन ठीक हो गया, धीरे धीरे ठीक होना शुरू कर दिया। He started to bark, play and jump. इस तरह से कुत्ता जो है उछलता, उछलना, कूदना, भौंकना शुरू कर दिया। So thank you student.